Hey guys, welcome back to my channel Maa Beti kitchen star. तो गाइस, आज मैं आप सबके लिए दोबारा से एक बहुत ही बढ़िया केक की रेसिपी लेकर आई हूँ। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और अगर बहुत ज़्यादा अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को शेयर करें। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
तो गाइस, plum cake बनाने के लिए हमें चाहिए होगा ऑरेंज जूस। तो यहाँ पर मैंने आधा कप ऑरेंज जूस लिया है जो कि 100 ml है और इसमें हम चॉप की हुई रेड चेरीज डाल देंगे। ये हमने 2 टेबल स्पून इसमें चेरी डाली है, साथ में टूटी फ्रूटी डाल देंगे 2 टेबल स्पून और इसमें हम काली वाली किशमिश डाल देंगे 2 टेबल स्पून और साथ में इसमें हम डाल रहे हैं ये कैश्यू नट्स, ये हमने चॉप करके डाले हैं, ये भी 2 टेबल स्पून है और साथ में हमने आलमंड भी इसमें डाला है। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इसको हम आधे घंटे के लिए साइड में रख देंगे ताकि ये जो ड्राई फ्रूट है वो अच्छे से ऑरेंज जूस को सोक कर लें और सॉफ्ट हो जाएं। तो इसे हम साइड में रखते हैं। तो जैसे कि गाइस आपको मैंने बताया कि इसे हम बनाएंगे कुकर में। तो कुकर में बनाने के लिए हम कुकर को अच्छी तरीके से ग्रीस कर लेंगे। तो यहाँ पर हम रिफाइंड ऑयल की मदद से इसे अच्छे से ग्रीस कर ले रहे हैं। अब आप चाहें तो नीचे बटर पेपर लगा सकते हैं, बट आज मैं बटर पेपर नहीं लगा रही हूँ। इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा कोको पाउडर, क्योंकि ये चॉकलेट केक होने वाला है तो अगर हम इसमें मैदा डालेंगे तो वो वाइट वाइट दिखेगा। इससे अच्छा है कि इसमें कोको पाउडर डाला जाए ताकि वो दिखने में ख़राब ना लगे। और इस तरह से जो कुकर का ढक्कन होता है उसके हमें सीटी नहीं यूज़ करना है और जो इसके नीचे रबड़ होती है उस रबड़ को भी यूज़ नहीं करेंगे। ऐसे सिंपल ही कुकर का ढक्कन हम लगाएंगे। अब हम शुगर कैरेमल बनाते हैं। तो उसके लिए हमने ले लिया है यहाँ पर एक पैन और इसमें हम डाल देंगे शुगर। तो यहाँ पर हमने 1/4 कप जो है चीनी ली है, ये आधे कप वाला था तो मैंने इसमें से 1/4 कप ली है। और इसे धीमी आंच पे हम ऐसे ही कैरेमल होने देंगे। हमें इसमें पानी या कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। इसे बस हम ऐसे ही धीमी आंच पे रख देंगे और थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कुछ ही सेकंडों में ये जो है मेल्ट होना शुरू हो जाएगी। अगर आपका जो पैन है वो पतला है तो वो बहुत ही जल्दी शुगर को कैरेमल कर देगा। तो ऐसे में बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप इस शुगर को अच्छे से चला लें, नहीं तो क्या होगा कि शुगर जो है वो बहुत ही ज़्यादा जलने लगेगी एक तरफ से और कई जगह तो अच्छे से कैरेमल भी नहीं होगी। तो ये हमारी जो शुगर है वो कैरेमल हो गई है और अब हम इस समय गैस को बंद कर सकते हैं। और बंद करने के बाद हम इसे इसी तरह लगातार चलाते हुए थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। और जब ये हल्की सी ठंडी हो जाएगी, वैसे पूरी ठंडी करें तो ज़्यादा अच्छा है, लेकिन अगर हल्की सी ठंडी है, जल्दी है, तो आप इसमें पानी मिला दीजिए। और यहाँ पर आधा कप ही हमने इसमें पानी मिलाया है। और अब गैस के फ्लेम को आपको तेज़ करना है और तेज़ करने के बाद इसे हम चलाएंगे तो ये जितनी भी जमी हुई शुगर है ये सब निकल जाएगी और ये शुगर जो कैरेमल है वो अच्छे से रेडी हो जाएगा।
तो इसे अब तेज़ आंच पे हम इसी तरह से चलाएंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे ही जो है पैन हमारा गर्म हुआ, जितनी भी नीचे चीनी लगी हुई थी जमी हुई वो सब निकल गई। तो इसमें आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा, ये आराम से रेडी हो जाएगा। और ये जो शुगर कैरेमल है ये बन करके रेडी हो गया है। अब इसे हम प्रॉपरली अच्छे से ठंडा कर लेंगे। यहाँ पर हम ड्राई इंग्रेडिएंट मिक्स करते हैं। तो यहाँ पर हमने लिया है 1.5 कप मैदा। तो 1 कप और आधा कप, 1.5 कप हमने मैदा लिया है। और इसमें हम डाल देंगे पिसी हुई चीनी। तो यहाँ पर हम सिर्फ आधे कप पिसी हुई चीनी यूज़ कर रहे हैं। साथ में हम इसमें कोको पाउडर डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने 2 टेबल स्पून इसमें कोको पाउडर डाल दिया है। और इसमें फ्लेवर के लिए हम यूज़ करेंगे दालचीनी का पाउडर या सिनेमन पाउडर जिसे कहते हैं। ये हम आधी चम्मच इसमें डालेंगे, इससे काफ़ी अच्छा इसका टेस्ट आता है। और यहाँ पर बेकिंग पाउडर डाल देंगे हम पहले 1 TSP और इसके बाद 1/4 TSP। तो ये हमने बेकिंग पाउडर डाल दिया। बेकिंग सोडा हम आधी चम्मच डालेंगे, हाफ TSP। और यहाँ पर मैं मिल्क पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ, ये हमने 1/3 कप डाला है। आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं, पर इसको डालने से टेस्ट काफ़ी अच्छा आ जाता है। और इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से छान लेंगे। छानने में कोई भी दिक्कत हो तो आप पहले इस तरह से इसे चला लें, क्योंकि बहुत सारी क्वांटिटी हो गई है। और इसके बाद इसे अच्छे से छान लें। तो अब इसे हम अच्छे से छान लेंगे। तो गाइस यहाँ पर आगे मैंने जितने भी जो ड्राई फ्रूट वगैरह यूज़ किए थे, जिन्हें सोक होने के लिए रखा था, आप चाहें तो उनमें से कोई भी ड्राई फ्रूट स्किप कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि अगर रेड चेरी ना हो या टूटी फ्रूटी ना हो तो इस केक को नहीं बनाया जा सकता। तो यहाँ पर ये मिक्सचर तो हो गया बिल्कुल रेडी हमारा ड्राई इंग्रेडिएंट। और इसमें हम डाल देंगे शुगर कैरेमल, जिसको अभी अभी हम लोग ने कैरेमल किया था। ये पूरी तरह से ठंडा हो गया है और ये क्वांटिटी में मैंने हाफ कप डाला है। इसके बाद ये हमारे पास जो जूस था उसमें हम डाल देंगे 1/4 कप रिफाइंड ऑयल और इसको हम सीधे इस पूरे जूस को और ड्राई फ्रूट को इसमें मिक्स कर देंगे। वैसे तो गाइस जो plum cake होता है उसमें डलता है एक मसाला जिसे केक मसाला बोलते हैं, पर आज मैंने उस मसाले को नहीं डाला है, इसीलिए मैंने सिर्फ इसमें सिनेमन पाउडर यूज़ किया है। और अगर आपके पास वो मसाला हो तो वो आप मसाला यूज़ कर सकते हो। तो जब आप मसाला यूज़ करेंगे तब आपको सिनेमन पाउडर नहीं डालना होगा। अब इसे हम बिल्कुल हल्के हाथों से अच्छे से फोल्ड कर लेंगे और इसके बाद ज़रूरत पड़ने पर ही हम इसमें दूध डालेंगे। तो पहले अच्छे से फोल्ड करके देख लें कि कितना दूध इसमें लगेगा। तो यहाँ पर हमने पूरा आधा कप दूध लिया है, जिसे हम धीरे धीरे करके इसमें ऐड करेंगे। पूरी तरीके से आप दूध को ऐड ना करें, बस धीरे धीरे करके इसे ऐड करें और अच्छे से इसे मिक्स कर दें।
तो यहाँ पर आपको पूरा आधा कप दूध का इस्तेमाल करना है इस पूरे केक के बैटर को बनाने के लिए। जैसे कि गाइस आप जानते हो ये जो plum cake होता है ये खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है और एक तरह से एक ब्रेड के जैसा होता है ये। तो यहाँ पर जो दूध की क्वांटिटी है वो बहुत ज़्यादा नहीं पड़ेगी और इसको पोरिंग कंसिस्टेंसी का तो बिल्कुल नहीं बनाना है, ये इसी तरीके से थिक रहने वाला है बैटर। अब इसमें हम 1 टेबल स्पून विनेगर डाल देंगे। ये डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो आप नींबू का रस भी इसमें 1 टेबल स्पून डाल सकते हो। विनेगर डालने से होगा क्या गाइस, जो हमने बेकिंग सोडा डाला है वो एक्टिव हो जाएगा और जो केक है वो स्पंजी हमारा बन करके तैयार होगा। तो विनेगर या लेमन जूस आप डालना इस केक में बिल्कुल ना भूलें और इसे बिल्कुल लास्ट में डालें और इसे अच्छे से फोल्ड कर दें। तो बैटर हमारा बन करके बिल्कुल तैयार हो गया है। चलिए इसे पकाते हैं। तो यहाँ पर जो हमने कुकर लिया था जिसे हमने पहले से ही ग्रीस किया था, इसमें हम डाल देंगे इस बैटर को। पूरा बैटर हम इसमें डाल देंगे और इसे ऐसे ही हम पकाने वाले हैं। तो इसके ऊपर मैं थोड़ा सा टैप कर लूँगी इसे पहले तो, ताकि जितना भी इसके अंदर एयर भर गई है वो निकल जाए। और इसके बाद हम इसके ऊपर थोड़ा सा ड्राई फ्रूट लगा देंगे। तो कोई भी ड्राई फ्रूट आप लगा दें, लेकिन मेनली इसके ऊपर जो है जो काजू होते हैं वो और किशमिश जो होती है ब्लैक वाली, वो ज़्यादा अच्छी लगती है देखने में। तो यहाँ पर मैं सिर्फ काजू और किशमिश ही इसके ऊपर लगा रही हूँ। तो गाइस अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और अगर बहुत ज़्यादा अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को शेयर करें। साथ में मुझे जो है कमेंट करके ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसी लगी। तो यहाँ पर देखिए गाइस हमने एक तवा ले लिया है। इसके ऊपर हम इस तरीके से ये स्टैंड रखेंगे और इसके बाद हम इस तरह से इसके ऊपर कुकर को रखेंगे। डायरेक्ट हम कुकर को गैस की फ्लेम पे नहीं रखेंगे, अदरवाइज़ नीचे से केक जल सकता है। और इस तरह से रखने के बाद हम इसे 50 से 55 मिनट के लिए पका लेंगे। तो पूरे 50 से 55 मिनट के लिए धीमी आंच पे इसे हम पकने देते हैं। अगर आप इसे अवन में पकाना चाहते हैं तो 180 डिग्री सेल्सियस पे आपको 35 से 40 मिनट के लिए पकाना होगा, नीचे वाली रॉड ओपन करके। और ये देखिए गाइस, केक हमारा ऊपर तक फूल गया है और काफ़ी अच्छा कुक हुआ है और ये पूरी तरीके से पक चुका है। एक स्टिक की मदद से इसे चेक कर लेंगे। मैंने इसे बीच में भी एक बार चेक किया था, ये एकदम अच्छे से अब पक चुका है। अब पूरी तरीके से इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो गाइस जब केक अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए इसके बाद ही इसे डीमोल्ड कीजिएगा, अदरवाइज़ जब निकालते हैं तो टूट सकता है। तो अच्छे से ये ठंडा हो गया है, इस तरह से टैप कर लें और ये देखिए कितना अच्छा केक पक करके तैयार हुआ है। बिल्कुल जैसे केक मार्केट में मिलता है plum cake, वैसा ही ये केक जो है बन करके तैयार हुआ है। अब मैं आपको इसे कट करके भी दिखाती हूँ कि केक जो है वो अंदर से किस तरीके का बना है और इसकी सॉफ्टनेस भी दिखाती हूँ। तो आज मैं इसे इस तरीके से पीसेस में कट करने वाली हूँ, जैसे कि मार्केट में चाकू और पीस में मिलता है। चाहे तो जैसे केक का बाइट कट करते हैं वैसे भी कट किया जा सकता है।
तो ये देखिए गाइस, इसके अंदर कितनी अच्छी जाली पड़ी है, कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है देखने में। और जो नट्स हमने डाले थे वो भी कितने अच्छे से सेट हैं बीच में। ऐसा नहीं है कि तलहटी में जो हमने ड्राई फ्रूट डाले थे वो बैठ गए हों। तो उम्मीद है गाइस आपको आज की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। ये एक रिक्वेस्टेड रेसिपी थी। तो मिलते हैं इसी तरीके की और नई नई वीडियोस के साथ।